अब देख रहे हैं Gossip Town और मैं हूँ आपके साथ फ्रतिका बिग बॉस OTT सीजन 3 के खत्म होते ही बिग बॉस 18 का है फांस को बेस सब्री से इंतितार और इस शो में अब बहुत बड़े बड़े नाम आने वाले हैं जिनकी चरचाइब होने लगी हैं और इसी बीच टीवी की एक जाने मानी आक्ट्रिस का नाम भी इस शो से जुड़ता जा रहा है कौन है वो हसीना जो की इस बार इस Controversial शो में हिस्सा लेकर सब के दिलों को धड़काने बारी है अगर आप के पास है कोई भी guesses तो पड़ावच से कर लीजिए अदवाइस मैं आपको ना एक हिंट देना चाहती हूँ और वो हिंट है कि बीते साल याने कि Big Boss 17 में भी उस हसीना को पहले आना था लेकिन दो कंटेस्टेंस की वज़े से उस हसीना ने खीच लिये थे अपने हाथ पीछे अगर आप अभी भी नहीं समझ पा रही है मेरे संसे तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ बो लडड की और कोई नहीं वलकी है आईशा संग जो की गुम है किसी के प्यार में साई का केरदार निभाया करती थी और अब वो इस शो के बाद कोई بھی काम नहीं कर रही है और ऐसमें मेकर्स साई का केरदार निभाने वाली आईशा को इस शो में लानाः चêuाते हैं makers ने टीम से कर ली है बाद और almost चीज़े हो गई है confirm हला कि official announcement कुछ भी नहीं हुई है लेकिन chances है कि नील और इश्वर्या के बाद अब गुम है किसी के प्यार में कि आईशा सिंग इस शो में लगाएंगी तड़का और अगर वाकर में आईशा आ जाएंगी इस शो के अंदर तो यकीनन आईशा और इश्वर्या को लेकर जो cat fight है ना उस पर भी हो सकते हैं कई बड़े खुला से कैसा लगा वीडियो क्या है आपकी राय जरूर बताइए मुझे comment box में इस वीडियो में इतना ही